नमस्कार बुड़ापा आने से पहले खुद को बुड़ा मत बनाना अगर आपकी उम्र भी 40 हो गई ना और अगर आप भी ये बाते सोसते हो ना तो दावा है मेरा आप से आप 40 की उम्र में खुद को बुड़ा महसूस करोगे खुद को को गया रहा अब तो एज हो चुकी है अब कुछ नहीं है विचार आपको बुड़ा बना देंगे आपके दिमाग के थोट आपको ओल्ड बना देगे तो ध्यान रखना बुड़ा होने के उम्र से पहले बुड़ा मत होना अब वो ऐसे विचार क्या है जो आपको बुड़ा बनाते हैं समय से पहले आपको ओल्ड बना देते हैं आपको ओल्ड में बना देते हैं समय से पहले अगर आप यह सोसते हो आपकी 40 की एज और आप यह सोचते तो समय लेना आप भी अपने आपको old man feel कर रहे हो और वो बाते क्या है यह देखे number one सब कुछ पता होने की सोच को बदले आप की एच चालिस की हो गई है आप क्या सोच रहे और या आप तो मेरे को सब कुछ आता है अब तो क्या है उमर भी हो गई है अगर यह सोच रहे होना तो इट विल बी बिट मिश्टेक फोर यूर लाइफ ज्यान रखना कभी भी सीखने की उम्र खत्म नहीं होती है अपने आपको old man जैसा फिल नक रहा है जब बड़े-बड़े जो जिसकी सितर प्लस की होती ना सेवंटी प्लस की तो वो कहते हैं अब थोड़ा बहुत हमें कुछ नूले जे आप तो 40 एज में भी आप अपने आपको फिल करा रहे हो कि मुझे सब कुछ आता है यह सा मत करना अपने अंदर एक सीखने की ललक रखना अपने अंदर के स्टुडेंट को जिंदा र रखना सबकुछ जानने की आदद रखना वरना आप अपने आपको ऊबसे करोगे आप बुद्ड्र करोगे मन पसंद जोब करना आपने 40 साल तक तो दूसरों की पसंद जोब तक झाहां आप आपको इस्ट्रेस है जहां आपको मन नहीं लगता है वहां आप जोब कर रहे हो तो फिर आपका अंदर से आपका मन गवा नहीं दे रहा है वहां जोब कर रहे हो चिड़ चिड़े हो रहे हो आपका मन नहीं लग रहा है आप अंदर से दुखी हो रहे हो तो समय से पहले आप बुड़े हो जाओगे क्यों कि जहां आपका वर्क प्लेस है वहां तो आपका मनी नहीं लगता है दिन भर बस चेट चिटापन और दिन भर ऐसी लगता है मैं यहां क्यूं आया हूं जोब करने के लिए यह जोब मेरे मन की जोब नहीं है तो अगर आपने इसा किया ना तो देगी और आपका मन अंदर से खिला खिला रहे तो यह बात ध्यान रखना है अपने सपनों को कभी मत छोड़ना ध्यान रखना चालिस की एज आते आते लोगों के सपने मरने लगते हैं विसोशते हैं कि अब तो 40 की एज हो गई अब क्या होगा अब मैं कुछ नहीं कर ध्यान रखना इसे हज्जारों एक्जामपल्स इस दुनिया में बड़े बड़े जिन्नों ने 50 साल की एज में 60 साल की एज में बहुत कुछ बड़ा कर दिया तो आपकी तो 40 की एज हुई है 40 की एज है कभी भी अपने सपने को मरने मत देना मैं तो कहता हूँ जग तक आप जीवित हो तब तक अपने सपने को मरने मत दो 40 की एज में आपने सपने को मार दियाना तो समझ लेना कि आप वो जल्दी बड़े हो चुके हो इसलिए अपने सपने को जिंदा रखना तो आप जिंदा रोगे, आप यंग फील करो फास्ट फूट, ड्रिंक और दुम्रुपान से दूर रहे ध्यान रखना अगर आप फास्ट फूट गर का बार ज़्यादा खाना खाऊगे ड्रिंक करोगे, दुम्रुपान करोगे तो वो जल्दी बुड़े हो जाओगे, वो जल्दी ओल्ड मैन बन जाओगे अरे यार अभी तो आप चालिस की एज हैं थोड़ा योग करें, एक्साइज करें और हेल्दी खाना खाएं साल में एक बार आप हेल्थ चेक अप कराएं इसलिए बार का खाना छोड़ दें अगर आपकी चालिस की एज होगी, हाँ कभी का बार खा सकते हो लेकिन आप डेली, फाश्ट पूर, ड्रिंक, दुम्रुपान मत करना कि अब आपकी वो एज नहीं है जो आप सब कुछ सहल होगे, अब आप चालिस के हो गए हो तो यह सारी चीजों को छोड़ दे, इनको जल्दी ज़्यादा छोड़ोगे तो अच्छा रहेगा भविश्य पर फोकस करें, फ्यूचर पर फोकस करें आप सोच रहे हो, चालिस की एज होगे, अब क्या करना है, आप जो चल रहा है, जो चलने दो, आप तो जिन्गी ऐसे ही है, कट जाएगी, यह एसा न करें, अपने अंदर के छोटे बच्चे की जिग्यासा होती है, वैसी जीवत रखें, और अपने फ्यूचर पर फोकस करे अपने लक्षे पर फोकस करें, यह नहीं जाएगी, यह आप जल्दी ओल्ड मेन बन जाओगे, अप फोट पाइप की एज में बन जाओगे, इसी सोच रखोगे तो, इसी सोच मत रखना, यह बाते आप जरूर याद रखना, वरना आप समय से पहले ओल्ड मेन बन जाओगे बुड़ा बन जाओगे बुड़ापा आपके अंदर आ जाएगा